हेलो एवरीवन, मैं प्रियंका चौधरी आप सभी का स्वागत करती हूं अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल Hindi Cafe में। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ संस्कृत की बुक शेमुषी द्वितीय भाग के चैप्टर जननी तुल्यवत्सला के प्रश्नोत्तर। डियर स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आपको इस चैप्टर का हिंदी अनुवाद देखना है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर क्लास टेंथ संस्कृत की प्लेलिस्ट ओपन करके पाठ का हिंदी अनुवाद बड़ी ही सरल भाषा में देख सकते हैं। तो अब शुरू करते हैं हमारे प्रश्नोत्तर और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, एक पदेन उत्तरम लिखत, एक पद में उत्तर लिखो। फर्स्ट का क्या है, वृषभः दीनः इति जानन्नपि कः तम नुद्यमानः आसीत्। बैल दुखी है यह जानता हुआ भी कौन उसे हाँक रहा था? तो आंसर है हमारा कृषक है, अर्थात किसान। ख है, वृषभः कुत्र पपात, बैल कहाँ गिर गया? आंसर है क्षेत्रे, अर्थात खेत में। ग है, दुर्बले सुते कस्याः अधिका कृपा भवति, कमजोर पुत्र पर किसकी कृपा अधिक होती है? आंसर है मातुः, अर्थात माता की। नेक्स्ट है, कयोः एकः शरीरेण दुर्बलः आसीत्, किन दोनों में से एक शरीर से कमजोर था? आंसर है बलिवर्दयोः, अर्थात दो बैलों में से। नेक्स्ट है, चंडवातेन मेघवही च सह कह समझायत, तेज हवा और बादलों की गर्जना के साथ क्या हुआ? आंसर है प्रवर्ष है, अर्थात तेज वर्षा। अब है क्वेश्चन नंबर सेकंड, अधोलिखिता नाम प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषाया लिखत, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर संस्कृत भाषा में लिखो। क्या है, कृषकः किम करोति स्म, किसान क्या कर रहा था? आंसर है कृषकः बलिवर्धाभ्याम क्षेत्र कर्षणम करोति स्म, किसान दो बैलों से खेत की जुताई कर रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माता सुरभि किमर्थम अश्रुणी मुंचति स्म, माता सुरभि किस लिए आंसू बहा रही थी? आंसर है भूमौ पतिते स्वपुत्रं दृष्ट्वा माता सुरभि अश्रुणी मुंचति स्म, भूमि पर गिरे हुए अपने पुत्र को देखकर माता सुरभि आंसू बहा रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुरभि इंद्रस्य प्रश्नस्य किम उत्तरम ददाति, सुरभि इंद्र के प्रश्न का क्या उत्तर देती है? आंसर है सुरभि इंद्रस्य प्रश्नस्य उत्तरम ददाति यत् पुत्रस्य दैन्यम दृष्ट्वा अहम रोदिमि। सुरभि इंद्र के प्रश्न का उत्तर देती है कि पुत्र की दीनता को देखकर मैं रो रही हूं।
नेक्स्ट है, मातु अधिका कृपा कस्मिन भवती, माता की अधिक कृपा किस पर होती है? आंसर है, दुर्बले सुते मातुः अधिका कृपा भवती, कमजोर पुत्र पर माता की अधिक कृपा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्र है दुर्बल वृषभस्य कष्टानि अपाकर्तुम किम कृतवान? इंद्र ने कमजोर बैल के कष्टों को दूर करने के लिए क्या किया? आंसर है, इंद्र है दुर्बल वृषभस्य कष्टानि अपाकर्तुम वृष्टिम कृतवान। इंद्र ने कमजोर बैल के कष्टों को दूर करने के लिए वर्षा की। सेकंड क्वेश्चन का च है, जननी कीदृशी भवती, माता कैसी होती है? आंसर है, जननी सर्वेषु अपत्येषु तुल्य वत्सला भवती, माता सभी संतानों पर समान रूप से स्नेह करने वाली होती है। छह है, पाठे अस्मिन् कयोः संवादः विद्यते, इस पाठ में किन दो का संवाद है? आंसर है, अस्मिन् पाठे गोमातुः सुरभे इंद्रस्य च संवादः विद्यते, इस पाठ में गोमाता सुरभि और इंद्र का संवाद है। ये था बेटा हमारा question number second. Question third है, क स्तंभे दत्तानाम पदानाम मेलनम ख स्तंभे दत्तई समानार्थक पदई कुरुत। क स्तंभ में दिए गए पदों का मेल ख स्तंभ में दिए गए समानार्थक पदों से करो। समान अर्थी क्या होते हैं बेटा? जो समान अर्थ देने वाले होते हैं उन्हें समानार्थी कहते हैं, ठीक है। अब देखो बेटा, यहाँ क स्तंभ है और इधर हमारा ख स्तंभ है। क स्तंभ में जो अपना क्वेश्चन है वो है, और ख स्तंभ में मैंने जस्ट उनके सामने उनका आंसर लिख दिया है, ठीक है। तो देखिए बेटा, फर्स्ट है हमारा कृच्छ्रेण अर्थात कठिनाई से, तो इसका समानार्थी क्या होगा? काठिन्येन। नेक्स्ट है चक्षुभ्याम, दोनों आंखों से, तो नेत्राभ्याम। जवेन, तेज गति से, द्रुत गत्या। इंद्र है, इंद्र वास्व है। पुत्रः पुत्र, सुतः पुत्र। शीघ्रम जल्दी, ऐचिरम जल्दी। बलिवर्द है बैल, वृषभ है बैल। क्वेश्चन नंबर फोर है, स्थूल पदम आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत, मोटे पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण करो। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो मोटे पद थे उनको मैंने हाईलाइट कर दिया है, ठीक है ना। तो देखिए, सह कृष्णेन भारम उद्वहति, वह कठिनाई से भार वहन करता है। तो क्वेश्चन बनेगा किससे? सह केन भारम उद्वहति, वह किससे भार वहन करता है।
ख है सुराधिप है ताम अपृच्छत, इंद्र ने उससे पूछा। तो क्वेश्चन बनेगा किसने? कह ताम अपृच्छत, किसने उससे पूछा। गह अयम अन्येभ्यो दुर्बल है, यह दूसरों से कमजोर है। तो क्वेश्चन बनेगा किन से? अयम केभ्यो दुर्बल है, यह किन से कमजोर है। नेक्स्ट है धेनुना माता सुरभि आसीत, गायों की माता सुरभि थी। क्वेश्चन बनेगा किनकी? कासाम माता सुरभि आसीत, किनकी माता सुरभि थी। नेक्स्ट है सहस्राधिकेषु पुत्रेषु सत्सु अपि सा दुखी आसीत, हजारों से अधिक पुत्र होते हुए भी वह दुखी थी। तो क्वेश्चन बनेगा कितने? केसु पुत्रेषु सत्सु अपि सा दुखी आसीत, कितने पुत्र होते हुए भी वह दुखी थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, रेखांकित पदे यथास्थानम संधि विच्छेदम वा कुरुत। रेखांकित पदों पर स्थान अनुसार संधि अथवा विच्छेद करो। मतलब आपको जो रेखांकित पद दिए गए हैं वहां कहीं कहीं पर आपको संधि करनी है और कहीं कहीं पर संधि विच्छेद। ठीक है, तो देखिए बेटा, कह है हमारा कृषक है क्षेत्र कर्षणम कुर्वन प्लस आसीत। तो यहाँ पर ये क्या है, अंडरलाइन है, रेखांकित है बेटा। तो यहाँ ये संधि विच्छेद दिया गया है, तो इसका हमें क्या करना है, संधि करनी है। ठीक है, तो देखो बेटा, कृषक है क्षेत्र कर्षणम कुर्वन प्लस आसीत, तो कुर्वन प्लस आसीत से शब्द बनेगा, जो हमारी संधि होगी वो होगी कुर्वन्नासीत। और यदि इसमें संधि की बात की जाए कि कौन सी संधि है, तो मैं आपको बता दूं बेटा, यहाँ पर डमूडागम व्यंजन संधि है। ठीक है, नेक्स्ट है तयोरेक है वृषभ है दुर्बल है आसीत। अब यहाँ देखो बेटा, तयोरेक है संधि है, एक शब्द है, इसका हमें क्या करना है, संधि विच्छेद करना है, और शब्द बनेगा तयोः प्लस एक है। संधि विच्छेद क्या होगा, तयोः प्लस एक है, और इसमें है रुत्व विसर्ग संधि। नेक्स्ट है तथापि वृषभ है न प्लस उत्थित है। यहाँ आपको संधि विच्छेद दिया गया है, इसकी हमें संधि करनी है, तो हमारा शब्द बनेगा नोत्थित है, और इसमें संधि होगी गुण स्वर संधि। नेक्स्ट है सत्स्वापि बहुसु पुत्रेषु अस्मिन वात्सल्यम कथम। तो यहाँ एक शब्द दिया गया है, मतलब संधि दी हुई है, इसका हमें करना है संधि विच्छेद, और हमारा संधि विच्छेद होगा सत्सु प्लस अपि, सत्सु प्लस अपि, और इसमें यण स्वर संधि होगी। ठीक है, नेक्स्ट है तथा प्लस अपि प्लस अहम प्लस एतस्मिन।
स्नेहम अनुभवामी। यहाँ आपको अलग अलग शब्द दिए गए मतलब संधि विच्छेद किया हुआ है। इसका हमें एक शब्द बनाना है और हमारा शब्द बनेगा तथाप्य अहमेतस्मिन। और इसमें संधि होगी बेटा कौन सी? यण, ठीक है ना? यहाँ की ले लेते हैं हम यण संधि। नेक्स्ट है, मे बहुनी अपत्यानी संधि। यहाँ बहुनी प्लस अपत्यानी दिया गया है मतलब संधि विच्छेद दिया गया है, इसका भी हमें क्या करना है? संधि बनानी है। तो शब्द बनेगा बहुन्यपत्यानी और इसमें संधि होगी यण स्वर संधि। नेक्स्ट है, सर्वत्र जलोपलव संजाते हैं। यहाँ एक शब्द दिया गया है, इसका हमें करना है संधि विच्छेद और हमारा संधि विच्छेद होगा जल प्लस उपप्लव और संधि होगी इसमें गुण स्वर संधि। क्लियर? क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अधोलिखितेषु वाक्येषु रेखांकित सर्वनाम पदम कस्मै प्रयुक्तम। नीचे लिखे गए वाक्यों में रेखांकित सर्वनाम पद किसके लिए प्रयुक्त है, हमें ये बताना है। ठीक है बेटा, जैसे फर्स्ट है, सा च अवदत भो वासव अहम वृषम दुखिता अस्मि। और वह बोली, हे वासव या हे इंद्र, मैं अत्यधिक दुखी हूं। तो यहाँ पर अंडरलाइन शब्द क्या है बेटा हमारा, रेखांकित शब्द सा। तो हमें बताना है जो ये सा सर्वनाम शब्द है ये किसके लिए प्रयुक्त किया गया है, तो किसके लिए किया गया है? सुरभयई अर्थात सुरभि के लिए। ख है, पुत्रस्य दैन्यम दृष्ट्वा अहम रोदिमी। पुत्र की दीनता देखकर मैं रो रही हूं। तो यहाँ अहम, अहम अर्थात मैं, तो ये अहम सर्वनाम शब्द किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? सुरभयई, सुरभि के लिए। नेक्स्ट है, सह दीन है इति जानन्नपि कृषकः तम पीड़यति। वह दुखी है, यह जानता हुआ भी वह किसान उसे पीड़ा दे रहा है। तो यहाँ सह, सह का अर्थ है वह, वह दुखी है। कौन दुखी है बेटा, किसके लिए आया है ये यहाँ पर सह शब्द? वृषभाय अर्थात बैल के लिए। नेक्स्ट है, मे बहुनी अपत्यानी संति, मेरे बहुत अधिक संतान है। तो यहाँ पर मे, मे सर्वनाम शब्द आया है सुरभयई अर्थात सुरभि के लिए। नेक्स्ट है, सहचेताम एवं असांतवयत, और उसने उसे इस प्रकार सांत्वना दी। उसने, किसने दी बेटा, यहाँ पर सह शब्द किसके लिए आया है? इंद्राय अर्थात इंद्र के लिए। नेक्स्ट है, सहस्त्रेषु पुत्रेषु सत्सु अपि तव अस्मिन् प्रीति ही अस्ति। हजारों पुत्र होते हुए भी तुम्हारा इस पर स्नेह है। तो यहाँ पर तव अर्थात तुम्हारा, तो तव जो सर्वनाम शब्द है वो किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? सुरभयई अर्थात सुरभि के लिए।
नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर सेवन, कै स्तंभे विशेषण पदम लिखितम, ख स्तंभे पुनः विशेष्य पदम। क स्तंभ में विशेषण पद लिखे हुए हैं और ख स्तंभ में फिर से विशेष्य पद लिखे हुए हैं, ठीक है। तयोः मेलनम कुरुत, उनका मिलान करो, मतलब विशेषण का विशेष्य से क्या करना है, मिलान करना है। और यहाँ पर मैंने बेटा जस्ट उनके सामने उनका मिलान करके आंसर लिख दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर क स्तंभ में हमें क्या दिए गए हैं, विशेषण पद दिए गए हैं और ख स्तंभ में दिए गए हैं विशेष्य पद। तो देखिए बेटा, कश्चित कृषक है, कोई किसान, दुर्बलम वृषभम, कमजोर बैल, क्रुद्ध है कृषिवल है, क्रोधित किसान, सहस्त्राधिकेषु पुत्रेषु, हजारों से अधिक पुत्रों पर, अभ्यधिका कृपा, अत्यधिक कृपा, विस्मित है आखंडल है, अचंभित इंद्र, तुल्यवत्सला जननी, समान रूप से स्नेह वाली माता। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था हमारा चैप्टर जननी तुल्यवत्सला के कंप्लीट क्वेश्चन आंसर हिंदी अनुवाद के साथ। I hope आपको क्लियर हो गए हो। तो डियर स्टूडेंट्स, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.